हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I am sure आप लोगों ने माउंटेनियर्स के बारे में सुना होगा, जो माउंटेन क्लाइंब करते हैं, है ना, जो पहाड़ों पे चढ़ते हैं, उनके बारे में आपने सुना होगा ज़रूर। और क्या होता है, जैसे अगर मैं बात करूँ कि माउंट एवरेस्ट है, है ना, जो सबसे ऊँची पीक है, वर्ल्ड हाईएस्ट पीक है, बहुत सारे लोग चढ़ने के लिए जाते हैं माउंट एवरेस्ट पे हर साल। और कितने लोग एक्चुअली में जा पाते हैं? कुछ एक दो लोग ही जा पाते हैं। और चढ़ते कितने हैं? बहुत सारे। होता क्या है, जैसे स्टार्ट करा उन्होंने, है ना, चढ़ना स्टार्ट करा, बहुत सारे लोग तो जो फर्स्ट बेस कैंप होता है उससे ही नीचे उतर जाएँगे, है ना। बेस कैंप मतलब इन द सेंस कि एक यू कैन से माइलस्टोन समझ लीजिए। तो पहला बेस कैंप आने से पहले ही काफी लोग वापस हो जाते हैं। कुछ बहुत कम होते हैं जो फर्स्ट बेस कैंप तक पहुँचते हैं, उसके बाद फिर कुछ बहुत कम होते हैं, उससे भी बहुत कम जो सेकंड तक पहुँचेंगे, फिर थर्ड तक पहुँचेंगे और फिर फाइनली पीक पे जाके पहुँचेंगे, है ना। तो अब समझ में क्या आ रहा है आपको, अगर आप माउंटेनियर्स के नज़रिए से सोचें तो कहेंगे माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने के लिए बड़ा कंपटीशन है, है ना, चढ़ तो एक दो ही पाते हैं सिर्फ। लेकिन एक्चुअली में है क्या, Hard Core Reality आप समझ पा रहे होगे। बहुत सारे लोग जाते हैं, पहुँच नहीं पाते, है ना, वापस हो जाते हैं। यही केस है बेटा GATE एग्जाम का। आपको लगता है कि बहुत कंपटीशन है, बहुत लोग हैं तैयारी करने वाले, हमारा तो कहाँ नंबर आएगा, ऐसा है वैसा है, लेकिन एक्चुअली ऐसा है नहीं। बहुत सारे लोग बीच-बीच में छोड़ते जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने आज प्रिपरेशन स्टार्ट करने का सोचा, एक महीना डेढ़ महीना बीता, लगा कि बहुत प्रेशर आ रहा है, है ना, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, बहुत सारा syllabus है, छोड़ दिया। कोई होगा जो दो महीने बाद छोड़ देगा, कोई तीन महीने बाद। मतलब ये क्विट करना बहुत ज़्यादा आम बात है। बहुत सारे GATE एस्पिरेंट्स बीच में क्विट कर देते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो अपना syllabus भी कंप्लीट कर पाते हैं। बेयरली syllabus कंप्लीशन भी बहुत कम लोग कर पाते हैं। और उसके बाद और बहुत ज़्यादा कम लोग होंगे जो प्रॉपर प्रैक्टिस कर पाएँगे, फिर और कम लोग होंगे जो प्रॉपर टेस्ट सीरीज दे पाएँगे। तो मतलब मोटी-मोटी बात क्या है, syllabus कंप्लीशन, पीवाईक्यूज करने, टेस्ट सीरीज लिखना, प्रॉपर रिवीजन करना, ये सब कुछ कर पाना बहुत कम लोगों के बस का होता है। बहुत कम लोग इतना सब कर पाते हैं। तो समझ लो एक लाख बच्चा अगर GATE में बैठ रहा है तो मुश्किल से पाँच हजार, चार से पाँच हजार स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो ये सारा कुछ कर पाते हैं। बाकी सब बीच-बीच में छोड़-छोड़ के भागते जाते हैं बेटा। पेपर तो सब देने ऑफ कोर्स पहुँच जाएँगे, लेकिन तैयारी एग्जैक्टली कितने लोग करके आते हैं वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बिल्कुल यही बेस कैंप वाला एग्जांपल, फर्स्ट बेस कैंप तक ही बहुत कम पहुँचेंगे, मतलब syllabus कंप्लीशन बहुत कम लोगों का होगा। Second base camp PYQs, PYQs बहुत कम लोग कर पाएँगे, syllabus हो जाएगा, पीवाईक्यू रह जाएँगे, ठीक है, फिर syllabus भी होगा, पीवाईक्यू भी हो गया, टेस्ट सीरीज नहीं दी तो थर्ड बेस कैंप, समझ रहे हो? तो इस बात को समझने की कोशिश करो। ये एग्जाम्पल मैंने इसलिए आपको समझाया ताकि आपके दिमाग में प्रॉपर क्लैरिटी आए। अब आप अब ये सोचो कि हाँ भाई माउंट एवरेस्ट तक पहुँचने में बड़ा कंपटीशन है ही नहीं भाई, लोग बहुत कम लोग जा पाते हैं। पहली बात तो बहुत कम लोग हिम्मत जुटा पाते हैं, है ना, कि हम भी चढ़ेंगे, हम भी जाएँगे एंड सो ऑन। फिर फर्स्ट बेस कैंप तक बहुत कम लोग पहुँचेंगे एंड सो ऑन। बिल्कुल वही चीज़ है, बहुत कम लोग हिम्मत जुटा पाते हैं कि हम GATE का एग्जाम लिखेंगे, समझ रहे हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं computer science वाले और जो नॉन cs वाले भी हैं वो भी आना चाहते हैं computer science वाली फील्ड में, सॉफ्टवेयर फील्ड में आना चाह रहे हैं। तो बट हिम्मत बहुत कम लोग कर पाते हैं, डिसीजन ही बहुत कम लोग ले पाते हैं कि हम GATE का एग्जाम लिखेंगे, समझ रहे हो। मतलब इतने सारे लोग हैं तो इतने कम लोग हैं जो कि डिसीजन लेंगे, उसके बाद इतने कम लोग होंगे जो syllabus अपना कर पाएंगे, फिर और कम हो जाएंगे जो टेस्ट पी वाई क्यूज कर पाएंगे, और कम हो जाएंगे जो टेस्ट सीरीज दे पाएंगे एंड सो ऑन, समझ रहे हो। तो बेटा कंपटीशन अपने दिमाग से निकाल दो, कंपटीशन वगैरह कुछ नहीं है, it's all up to you. आप चीज़ों को मैनेज कैसे करते हो, कितना ढंग से तैयारी करते हो, ठीक है। एक सीधी बात बोलूं, यूनिवर्सिटी एग्जाम आप देते हो, उसमें पासिंग मार्क्स चालीस होते हैं ना, तो तुम अपने मन को समझा लो कि GATE में ले, GATE में टॉप आई में जाने के लिए मेरे को सत्तर नंबर चाहिए, सौ में से सत्तर नंबर ले आओ, तुम्हारा सिलेक्शन पक्का है। अब बताओ मेरे को कंपटीशन कहाँ नजर आता है तुम्हारे को, मैं तुम्हारे को कोरे कागज पे साइन करके दे देता हूँ, सत्तर नंबर ले आओ बस, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। पेपर सबके लिए बराबर आएगा, सत्तर सत्तर नंबर लाने की तुम्हारी भी औकात, दूसरे की भी औकात, तो अगर तुम ले आए तो काम खत्म हो गया बस। फिर मेरे को बताओ जरा कहाँ कंपटीशन नजर आ रहा है तुम्हारे को? कोई कंपटीशन नहीं है, सब बकवास बातें हैं, ठीक है। तो अपने दिमाग में प्रॉपर इमेज सेट करो, नंबर्स पे कंसंट्रेट करो, सेवेंटी मार्क्स मेरे को लाने हैं और मैं ले आऊंगा, डेट्स it. और तरीका क्या है बेटा, एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ चलना है। ऑफ कोर्स बीच बीच में छोड़ छोड़ के कौन भागते हैं जो प्रॉपर प्लानिंग नहीं करते, ऐसे ही स्टार्ट हो गए, चलो यार तू भी तैयारी करा, चल मैं भी कर लेता हूँ, यारी दोस्ती में शुरू हो गए, या फ्रेंड किसी मतलब से रिलेटिव सर्कल में बोल दिया, या पेरेंट्स ने बोल दिया, या you can say किसी मतलब जो भी कहीं से मतलब इन्फ्लुएंस, सिंपल बात करो तो एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस में आकर के तैयारी स्टार्ट कर दी, बिना सोचे बिना समझे बिना ढंग से प्लानिंग किए, तो ऑफ कोर्स बीच में छोड़ के भागोगे। तो अगर आप प्रॉपर प्लान वे से चलोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक सिंपल एग्जांपल से बताता हूँ, मैंने जैसे डिस्क्रीट मैथमेटिक्स का पेड कोर्स बना रखा है, वो 90 आवर्स का है, ठीक है। तो अब आप मैथमेटिकली सोचो 90 आवर्स की अगर प्लेलिस्ट है तो उसको आप सुनोगे, नोट्स बनाओगे, सब कुछ करोगे, ऑन एन एवरेज 180 आवर्स लग जाएंगे एक नॉर्मल एवरेज स्टूडेंट को। अगर जो कोई बहुत ही ब्रिलियंट है वो टू एक्स पे देख जाएगा, one point five x, one point seven five x पे देख जाएगा लेक्चर्स को, और साथ साथ नोट्स भी बना जाएगा, तो 90 आवर्स के है तो 90 आवर्स में ही विद नोट्स कंप्लीट कर देगा, जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होगा, उससे कम में भी लोग कर जाएंगे। मैंने तो अपने एक्सपीरियंस में बहुत लोगों को देखा है, बट ऑन एन एवरेज आप मान करके चलो you are not exception, 180 hours आपको लगेंगे। आप प्रॉपर मैथमेटिकली सोच लो बेटा, 180 घंटे में एक सब्जेक्ट तुम्हारा कंप्लीट होगा, और ऑफकोर्स सबसे बड़ा सब्जेक्ट डिस्क्रीट है, मैं हमेशा बताता हूँ सबसे पहले डिस्क्रीट से शुरू करना होता है। तो 180 घंटे का अगर आपको टाइम निकालना है तो अगर आप तीन-तीन घंटे भी रोज निकालोगे तो भी कितने दिन, कितना टाइम लग जाएगा बेटा, 60 दिन लग जाएंगे, मतलब 2 महीने। तो 2 महीने आपके फर्स्ट सब्जेक्ट में ही जा रहे हैं, that is discrete mathematics. अब ऑफ कोर्स डर मत जाना, बाकी सब्जेक्ट्स ऑफ कोर्स कम टाइम लेंगे, but the basic fact is ये सबसे पहला सब्जेक्ट और सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इसको जितना ज़्यादा हो सके उतना टाइम देना है आपको। तो पहले दो महीने मेरे सजेशन है आप इस पर लगाओ, ठीक है। इस तरीके से प्रॉपर प्लानिंग करते हुए चलो, ठीक है। जैसे नेक्स्ट आप toc उठा सकते हैं, toc 80 आवर्स का है तो उसके लिए आपको वही बात है, अगर डबल मान करके चलते हो 160 आवर्स के अराउंड लगेंगे। तो 160 आवर्स का मतलब क्या हो गया, अगर आप वही बात है तीन घंटे रोज निकालोगे तो कितना तक चला जाएगा ये, पचास पचपन दिन के आसपास, पचास बावन दिन मान लो, ठीक है। और वो भी रोज, daily three hours is not a joke बेटा। कहने की बात होती है निकल जाएंगे, लेकिन नहीं, कहने की बात है कि चौबीस घंटे उसमें से तीन घंटे तो निकालने हैं, बट रोज नहीं निकलते। कभी कोई तकलीफ है, कभी तबीयत खराब है, कभी कॉलेज का डे हेक्टिक हो गया, कभी कुछ हो गया, कभी कुछ हो गया एंड सो ऑन। वो मतलब बहुत मुश्किल काम है, बट फिर भी अगर आप निकाल पा रहे हो तब मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल दो महीने बिल्कुल टाइट शेड्यूल है डिस्क्रीट के लिए। ऐसे ही लगभग आप मान करके चलो डेढ़ महीने के आसपास toc के लिए बिल्कुल टाइट शेड्यूल है कि आप इसमें कंप्लीट कर जाओगे। तो इस तरीके से आपको मेहनत करनी है, तो प्रॉपर प्लान्ड वे में चलना पड़ेगा बेटा। अगर आप सोचो कि ऐसे ही मैं कर जाऊंगा, ऐसे निकल जाएगा, नहीं, ऐसे नहीं होगा, ठीक है। ऐसे मत सोचो पूरा साल फैला हुआ है, चलो कर लेंगे, आज नहीं पढ़ते चलो कल पढ़ लेंगे, परसों पढ़ लेंगे एंड सो ऑन। बेटा जिस दिन आपने डिसाइड किया है ना, उसी दिन से डे वन से हार्ड कोर प्रॉपर मेहनत करनी स्टार्ट कर दोगे तब बात बनेगी। दूसरी बात बेटा मैं आपको और बताता चलता हूँ, आपने स्प्रिंट का नाम सुना है ना, स्प्रिंट रेस जो होती है हंड्रेड मीटर टू हंड्रेड मीटर पूरी स्पीड से जो भागना होता है, वो वो है बेटा just like your university exam है ना। कल पेपर है या परसों पेपर है, आप आज रात दिन एक करके पूरे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हो। सब इंजीनियर है, मैं भी आप भी जानते हैं कैसे पढ़ाई होती है। आखिरी के दो दिन में पूरा स्पीड पकड़ के अपना रात दिन एक पढ़ के और पेपर निकाल देते हैं। ये GATE ऐसे नहीं निकलेगा बेटा, ठीक है, GATE ऐसे नहीं निकलेगा। ऐसे मत सोचना कि आखिरी के दो तीन महीने में मैं पूरा जोर लगा लूंगा हो जाएगा, नहीं। इसके लिए आपको लंबी रेस का घोड़ा बनना पड़ेगा, मैराथन भागना पड़ेगा बेटा, है ना। बहुत ज़्यादा एनर्जी लगा दी तो भी फंस जाओगे, आगे फिर कैसे चलोगे, ठीक है, आगे नहीं चल पाओगे, फिर वही बात क्विट मारोगे, तीन चार महीने रगड़ के मेहनत कर लोगे, फिर थक जाओगे, फिर कहोगे यार नहीं हो रहा छोड़ दे, वो काम भी नहीं। कम मेहनत करोगे तो फिर ऑफ कोर्स बाद में बहुत ज़्यादा लोड आ जाएगा। तो एकदम एक प्रॉपर इक्विलिब्रियम, प्रॉपर एक तरीके से काम करना है, डेली बेसिस पे काम करना है। की टू सक्सेस is consistency, इतनी बात ध्यान रखना, ठीक है। अगर आपसे अभी काम नहीं होता, आपके दिमाग में चीज़ें नहीं घुसती हैं, बिलीव मी बेटा, मैं आपको लिख के देता हूँ, कंसिस्टेंसी के साथ काम करोगे ना अगर, तो सबको पार कर जाओगे। धीरे धीरे, अभी पता नहीं लगेगा, धीरे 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 आप सबको पछाड़ते चले जाओगे, ठीक है। The key thing is consistency. रोज मेहनत करनी है, लगातार मेहनत करनी है, ऐसे नहीं आज करा और कल नहीं करा, परसों करा अगले दिन नहीं करा एंड सो ऑन, ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। अगर आप डेली बेसिस पे पूरा जोर लगा करके अपना काम करेंगे, बिलीव मी आपकी रैंक पक्की है। और मैं बार बार बता रहा हूँ, it is not at all a competitive exam. Seventy marks ले आओ, आपका काम खत्म है, आपकी सीट पक्की होगी आईआईटी में, बस। फिर मुझे बताओ कहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हुआ ये, जब नंबर का खेल है सारा। सौ में से सत्तर नंबर लाने काम करता। आप यूनिवर्सिटी एग्जाम को कॉम्पिटिटिव एग्जाम तो नहीं कहते, क्यों नहीं कहते? उसको पता है चालीस नंबर आगे पास हो गया, खत्म कहानी, काय का कॉम्पिटिशन और काय का वो। यही चीज GATE में है। मैं तुम्हारे को बोल रहा हूँ सत्तर नंबर ले आओ, काम खत्म है, काय का कॉम्पिटिशन और क्या वो है, कुछ भी नहीं है।
ठीक है? But the key thing is ये काम ऑफ कोर्स इतना ईजी नहीं है, आपको डेली बेसिस पे मेहनत करनी पड़ेगी, डेली बेसिस पे आपको जोर लगाना पड़ेगा। और बार बार समझा रहा हूँ, लंबी रेस का घोड़ा बनना है, तरीके से प्रॉपर प्लानिंग करो और प्लानिंग के हिसाब से अपने काम को एग्जीक्यूट करो। बिना प्लानिंग के चलोगे, आज पढ़ोगे कल नहीं पढ़ोगे और बीच में क्विट मार के भागोगे, ठीक है। So the key thing is कि लास्ट में जाकर के आपके दिमाग पे ज़्यादा प्रेशर नहीं आना चाहिए, क्योंकि जैसे ही प्रेशर आएगा आपका माइंड आपको सीधा बोलेगा छोड़, नहीं हो रहा छोड़ दे, ठीक है। तो वो वो आपके ऊपर सिचुएशन नहीं आनी चाहिए, इसलिए डे वन से प्रॉपर मेहनत करो, प्रॉपर प्लानिंग के हिसाब से चलो। और सिंपल बात बोल रहा हूँ बेटा, जितना टाइम निकलता है ना, जितना ज़्यादा निकाल सकते हो उतना टाइम निकाल के अपना काम करो। मत देखो घंटे मत गिनो, इतने घंटे पढ़ूंगा उतने घंटे पढ़ूंगा, ऐसा होगा वैसा होगा, ऐसे नहीं है। दिन में जितना टाइम तुम्हारे पास है, जितना तुम अफोर्ड कर सकते हो उतना निकाल लो। बस ये चीज मान करके चलना, आगे आने वाले दिन तुम्हारे सुखी हो जाएंगे, आगे आने वाले दिन तुम्हारे लिए बहुत साफ सुथरे रहेंगे, दिक्कत नहीं आएगी। नहीं तो अगर अभी आप ज़्यादा ढील ढीले रहोगे, आगे चल के बहुत परेशान हो जाओगे, ठीक है। और फिर अल्टीमेटली वही चीज़, क्विट क्विट क्विट। बहुत लोगों को मैं देखता हूँ बेटा, बहुत लोग तैयारी शुरू करते हैं इस टाइम पे, लेकिन बहुत सारे क्विट मारते हैं बीच में। रीज़न यही है, lack of planning, lack of focus, ठीक है। तो लैक नहीं होना आपको किसी भी चीज़ में, अच्छे से मेहनत करो। बेस्ट ऑफ लक। वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। Thank you so much, bye bye.